अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें दंगल प्ले ऐप।
गौ हत्या के आरोप पर निर्णय सुनाने के लिए जब पहली बार यह पंचायत बैठी थी, मुझसे बहुत बड़ी भूल हुई थी। मैंने एक निर्दोष को दंड दिया था, पर आज आज असली गौ हत्यारे को मैं तुम सबके सामने लेकर आया हूं। दुर्भाग्यवश वो भी एक महियावंशी है, मेरी ही संतान मौलिक धर्मराज महियावंशी। आज मैंने तुम सबको यहां यह बताने बुलाया है कि मौलिक के अपराध पर निर्णय धर्मपुर का मालिक धर्मराज महियावंशी नहीं करेगा।
ये मालिक क्या बोल रहे हैं? मालिक फैसला नहीं करेंगे तो, तो और कौन करेगा?
ऐसा ये ये बिल्कुल गलत है। ये क्या बात हुई?
न्याय करने में पहली बार जो मुझसे भूल हुई थी, मैं नहीं चाहता कि दूसरी बार भी वही भूल हो। आज धर्मराज माहियावंशी दुविधा में है। कई प्रश्न हैं मेरे सामने। इन सब प्रश्नों ने मेरी आंखों को धुंधला कर दिया है। मेरे लिए न्याय करना बहुत कठिन है। अगर मैंने निर्णय अपने संतान के पक्ष में लिया तो तुम सब मुझे ये दोष दोगे कि मैंने न्याय नहीं किया, और अगर मैं निर्णय अपनी संतान के विरुद्ध लेता हूं तो मेरा परिवार मुझ पर यह दोष लगाएगा कि मैंने अन्याय किया है। मैं चाहता हूं कि इस कुर्सी से दिया हुआ न्याय हमेशा निष्पक्ष रहे। इसी कारण मैंने यह निर्णय लिया है कि जिस पर यह अत्याचार हुआ है, जिसकी गाय मरी है, निर्णय भी वही सुनाएगा।
मालिक, यदि इस कुर्सी की प्रथा न्याय की है तो इसकी परंपरा में मायावंशी ही इस पर बैठते आए हैं। धर्मपुर में न्याय केवल मायावंशी परिवार ने ही किया है मालिक। इसलिए मालिक, यदि आप ये न्याय नहीं कर सकते तो आपके परिवार का कोई सदस्य करेगा।
इस कुर्सी की प्रथा है कि इस पर से महियावंशी ही निर्णय सुनाता है। इस बार भी महियावंशी ही निर्णय सुनाएगा। संतु धर्मराज महियावंशी। और यह निर्णय कल रात को पंचायत की बैठक में लिया जाएगा।
मौलिक भाई ने मावड़ी की हत्या की, ये उनकी गलती थी,
पर वह हत्या नहीं, दुर्घटना थी।
पर उनका अपराध ये है कि उनके कारण एक परिवार टूट गया। उनकी जान लेकर नाना जी के परिवार के नुकसान की भरपाई नहीं की जा सकती। किसी ने किसी से कुछ छीना हो तो उसे उसके अपनों से छीन लेना न्याय नहीं होता है। इसलिए मौलिक भाई की सजा यह है कि वो उस नुकसान की भरपाई करें जो उन्होंने किया है। उन्होंने नाना जी के परिवार का एक सदस्य छीना है, उन्हें वो लौटाना होगा, वो प्यार लौटाना होगा जो हम सबको मावड़ी से मिलता था।
पर यह होगा कैसे?
कैसे होगा? कैसे होगा? हाँ, हाँ, થઈ શકે કેમ? हाँ, नहीं થાય, नहीं થાય।
होगा।
इस छोकरी ने हम सबको आज वो समझाया है जो धर्मपुर का न्यायाधीश कभी समझ नहीं पाया। इस छोटी सी छोकरी ने हमें सिखाया है कि हाथ के बदले हाथ काटने को न्याय नहीं कहते, न्याय उसे कहते हैं जब दोषी का हाथ जीवन भर उसका सहारा बनकर रहे जिसका हाथ उसने काटा है। इसके परिवार का एक सदस्य चला गया, उस सदस्य के जाने से इसके परिवार वालों की आंखों में जो आंसू है उन आंसुओं को अब मौलिक पोंछेगा। यही है इसकी सजा। सहारा छीना है तो सहारा बनना पड़ेगा। मंजरी अपने दूध से जो इस परिवार को कमा कर देती थी, ये अब अपनी मेहनत से कमाकर उस परिवार को देगा। प्यार छीना है, प्यार लौटाएगा। यही धर्मपुर का नया न्याय। दो महीने तक मौलिक धर्मराज महियावंशी इस छोकरी के परिवार के साथ रहेगा और अपना दंड भुगतेगा। उस परिवार में जो कमी पैदा हुई है उस कमी को पूरी करेगा। पंचायत का समय समाप्त हुआ।
ए छोकरी, मैंने कहा था कि मौलिक यहां दो जोड़ी कपड़े लेकर आएगा, बस। ये सब क्या है?
मालिक, मैंने वैसे ही किया था, पर
मगर नानका, मौलिक को तो इन सब चीजों की आदत है, इसलिए मैंने।
आदत और आवश्यकता में बहुत बड़ा अंतर होता है मोटी बहन। मौलिक यहां महियावंशी नहीं, एक अपराधी बनकर आया है, अपने अपराध का दंड भोगने। वो यहां वैसे ही रहेगा जैसा मैंने कहा है। ये छोकरी दो जोड़ी कपड़े लेकर आई थी, अगर ये उन दो जोड़ी कपड़े में जी सकती है तो मौलिक क्यों नहीं जी सकता? मौलिक धर्मराज महियावंशी यहां उसी तरह जिएगा जिस तरह माधव सोलंकी का परिवार जीता है। अपनी मेहनत की कमाई से उसके परिवार को चलाएगा। माधव सोलंकी के परिवार में लड़कियां हैं, इसलिए मौलिक घर के बाहर रहेगा। दंड की अवधि पूरी होने से पहले न महियावंशी परिवार से कोई उसे मिलने आएगा, न वो वहां आएगा किसी से मिलने। पिनाकीन।
हाँ मालिक।
मौलिक के दंड भोगने का समय हो गया है। कहां है वो, अभी तक आया क्यों नहीं?
वो नहीं आएगा।
तू यहां क्या कर रहा है? मौलिक कहां है?
मैंने उसे भगा दिया है।
किस अधिकार से उसे भगाया तूने?
एक भाई के अधिकार से।
अपराधी है तेरा भाई, और एक अपराधी को भगाकर तूने पंचायत के निर्णय का अपमान किया है।
मैंने पंचायत का कोई अपमान नहीं किया। पंच ने फैसला किया था उसे दंड देने का। अब मौलिक का दंड मुझे दे दीजिए। वैसे भी न्याय तो ये हुआ था कि जो नुकसान उनका हुआ है उसकी भरपाई करनी पड़ेगी, जो खोया है उसे वापस देना होगा। फिर भरपाई मैं करूं या मौलिक करे, क्या अंतर है?
अपराध मौलिक ने किया था, भरपाई भी उसे ही करनी होगी।
क्यों? धर्मपुर का न्याय तो यही है ना कि हाथ के बदले हाथ और आंख के बदले आंख। और फिर पंच ने भी तो यही फैसला किया था कि माधव सोलंकी ने अपने घर का एक सदस्य खोया है, उसकी भरपाई होनी चाहिए एक घर के कमाऊ सदस्य के रूप में। तो वो सदस्य मैं क्यों नहीं बन सकता?
समझ रहा हूं मैं कि तू ये सब न्याय को नहीं पर मुझे ठेस पहुंचाने के लिए कर रहा है। झगड़ा करने का कोई मौका नहीं मिला ना, इसलिए भाई को भगा कर यह मौका बनाया है तूने।
और अपने इरादे से एक और मौका कम कर दिया, अपने भाई को सबके सामने जलील होने से, और एक मौका आपको दे दिया मुझे सबके सामने नीचा दिखाने का।
मेरे दर्द से बहुत शांति मिलती है ना तुझे, है? मौलिक कहाँ है?
ढूंढ लीजिए आप मौलिक को, पर जब तक आपको मौलिक नहीं मिलता इस दंड पर मैं अमल करूंगा।
खुल गई आप? बड़ी जल्दी खुल गई। थोड़ा और सो लो, मेहमान हो ना इस घर के। ये लो।
ये क्या है?
मुंह नहीं साफ करना।
मुंह?
ये वाला मुंह, ये है दातून। जल्दी करो और फिर चाय पी लो। जल्दी चाय पीना, बहुत काम करना है।
इस मिट्टी के बर्तन में?
हम सब भी इसी में ही पीते हैं और तुम्हें भी वैसे ही करना होगा जैसे हम करते हैं। अगर ज्यादा बोलोगे ना बने भी लाल से कह दूंगी।
पर इसमें तो मिट्टी की बास आ रही है।
मिट्टी का बना है तो मिट्टी की तो बास आएगी।
छी, ये कैसी चाय है? इसमें तो चीनी भी नहीं है।
चीनी मेरी नाम जैसी है, बहुत महंगी, और हम गुड़ डालकर ही चाय पीते हैं, तो तुम्हें भी वैसे ही करना पड़ेगा।
मुझे नहीं पीनी तुम्हारी चाय।
तुमने मेरी कुल्हड़ी क्यों फेंकी? अगर तुम्हें चाय नहीं पीनी थी तो मत पीते ना। बने भी लाल से कहकर तुम्हारी सजा और बढ़वा दूंगी, समझे?
बड़ी मालकिन बन रही है।
हाँ, नाना जी के फैक्ट्री जाने के बाद मैं इस घर की मालकिन होती हूँ और यहाँ पे मेरा राज चलता है, समझे? चलो अब मेरे पीछे पीछे आओ, बहुत काम पड़ा है घर का।
मुंह मत बनाओ, इस गोबर के तुम्हें चन्ने बनाने हैं। नहीं आता, मैं सिखाती हूँ तुम्हें। ये लो, समझे? अब तुम करो, जल्दी करना, गांव में मुझे बेचने जाना है। ये तुमने क्या किया? सारा गंदा कर दिया।
गंदा ये नहीं, गंदा तुम्हारा ये गोबर है।
ए, गोबर को गंदा नहीं बोलते हैं, इससे रसोई लीपते हैं।
मुझसे ये सब नहीं होगा।
मैंने बोला था अपनी भाई की सजा पूरी करने के लिए। अब चलो काम पर लग जाओ, वरना बनेवी लाल से बोल दूंगी। चलो।
फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें दंगल प्ले ऐप।